अच्छे और मज़ेदार न्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए मौनसून में कई तरह के कीरे मकॉडे बाहर निकलते हैं साप से लेकर मकडी तक इन कीरों से कई लोगों को डर लगता है लेकिन आपको बता दे कि इनमें से कुछ कीरे प्रकृती के लिए काफी उपयोगी भी होते हैं तो कुछ खतरनाग भी तस्वीर में जो कीरा दिखाई दे रहे हैं उसे हैमरहिट बाम कहते हैं ये इनसानों पर अटेक तो नहीं करते लेकिन फिर भी काफी खतरनाक होते हैं ऐसे पहुचाते हैं नुकसान हैमर यानी हथोड़ा इस कीरे का नाम इसके आकार की वजह से पढ़ा है दरसल इसके सिर की आकरती हथोड़े की तरह होती है ये ज़्यादातर यूरोप और यूएस में पाई जाते हैं इनका मुख्या आहार अर्थवर्म्स होते हैं अर्थवर, मस्प्रक्रिती के लिए काफी फ्रेंडली माने जाते हैं क्योंकि इनकी वजह से ही पेर पौधू की हेल्दी भ्रोथ होती है और पूरा का पूरा इकोसिस्टम पौधू पर ही डिपेंड करता है हेमरहिड अगर अर्थवर्म्स को खाते जाएंगे तो फूर्चेंड डिस्टब हो जाएगा जी के कारण पूरी पृत्वी मुसीवत में भी पढ़ सकती है हेमरहिड अपने शिकार को अजीवो गरीब धंक से मारते हैं अर्थवर्म्स को देखते ही वो उसके आसपास एक चिपकने वाला तरल पदार्थ छोड़ने लगत हैं अर्थवर्म्स उनसे चिपक जाता है फिर ये अपने शिकार को दबोच लेते हैं हेमरहिड टेट्रोडोटॉक्सन नाम का केमिकल सीक्रिट करते हैं जो शिकार की बॉड़ी को लिक्विड में बदल देते हैं इसके बाद वो धीरे धीरे उन्हें पी जाते हैं कई साइंटिस्ट्स के मुताबिक अगर हेमरहिड टेजी से अर्थवर्म्स का शिकार करेंगे तो इससे प्रकृती पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा इसलिए अगर इन्हें घर पर देखे तो तुरंत मार दे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद